Hello friends welcome to my channel beauty and hair styles 今天 है आपके लेके आई हूँ कि अगर हम new parlors रख कर रहे हैं तो हमें कौन-कौनसे hair colors की tubes तो ही अपने parlors मेरे रखनी चाहिए बोओ अछा कॉशन है यह हमारे वीवर्स ने हमसे पूछा है जो कि बहुत ही अच्छा कोशिन है कि जिसमें कि कुछ ऐसे स्लेक्टिव टूप्स रखे नए पार्लर में आप पूरा पैकेज लोगे तब बहुत कॉसली पड़ेगा तो एक ऐसा अपना जो पैकेज बना लें जिसमें आप जो सारे शेड् है तो ज्यादा तर हाइलाइट्स जब करते हैं हूं तो ज्यादा तर जू यूम्स होता है करा हँड़ा एटिसो के लिए मैक्सिममा टाइम जो है वो 750 youngest होता है 7 क्या होता है Medium, Blonde और 0.3 क्या होता है Gold, Reflection यानि Medium, Blonde के साथ Gold की Reflection इस Tube का Use बहुत ज़ादा किया जाता है क्योंकि Highlights में ये Tube बहुत ज़ादा Use होती है ऐसे ही 8.3 मेरे Coding आप 7.3 रखिए काफी ठीक है और अगर आप 8.3 भी रखना चाते हैं तो वो भी रख लीजी, 8.3 थोड़ा और लाइट तक चली जाती है तो एक तो दो ट्यूप्स मैंने पताई 7.3 और 8.3 की Next आपको एक Burgundy Shade ज़रूर रखनी है Burgundy Shade Burgundy Shade जो की बहुत अच्छी Shade होती है ये 4.20 यासे की 5.20 इसमें आती है या इससे भी 6 में भी 6 के नम सीरीज में फी एक Burgundy Shade आती है Burgundy Shade की Select करके जो आपको चाहिए वो ट्यूप आप रख सकते हैं एक ट्यूप एक 753, 8.3 एक Burgundy Shade की क्योंकि Burgundy Shade बहुत ट्रेन में है और बहुत जादा Effective है Next आपको और कौन से ट्यूप रखनी है देखिए कभी-कभी क्या होता है कि हम बिना Pre-Lightning के ही Light Color चाहते है कस्टमर को एक Light Color चाहिए बिना Pre-Lightning के तो आपको 12.1 नमबर की ट्यूप भी जरूर रखनी चाहिए 12.1 नमबर की लाइट कूल ब्लॉंड में आती है जो Direct Lifting के लिए यूज होती है तो एक ट्यूप उसकी जरूर रखे तो यह हो गई 4 ट्यूप जो कि मैंने आपको बताई एक 12 की सीरीज में आप जब सी Color चाहट देखेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं यह क्यों बता रही हूं 713, 8.3 और 12.1 और साथ ही साथ 12.1 किसलिए होती है 12.1 इसलिए होती है ताकि आपको थोड़ इसी Direct Lifting चाहिए Color के साथ इसलिए Matrix लोरियल ने अपनी 12 सीरीज निका लिए 12.1 के और इसके इलावा एक और हमारी होते बर्गंडी शेड वह आप स्लेक्ट कर लीजिए कभी बर्गंडी में बहुत सारी शेड आती है आप कौन सी शेड रखना चाहते हैं कोई भी एक शेड आप पिक कर लीजिए इसके इसमें कभी-कभी क्या होता है याइन की को ग्रे कवर होते है यानिकी की चार ही उपस पयंगे आपको बता दे global कवर कर चाहिएह होता है तो global करने के लिए आप एक छोकलेटी शेड değ जरूर रखे चोकलेटी कलर की चोकलेटी येडी चोकलेटी शेड की आपकी अलग अलग tubes आती है जैसे कि 5.325 की भी ट्यूब आतिया जो चॉकलेटी शेल देति ती या और बहुत अच्हा रिफ्रेक्शन देती है तो और 4.35 की भी टूब आती है दोनों की चोकोलेटी शेड में थोड़ी थोड़ी सा फर्क होता है दोनों में से एक चोकेलेटी शेड की ठी रख लीजिए अगर क्लीट को ग्लोबल करांना है क्लोबल में जाथतर छॉक्लेटी शेड ही चलती है अब चॉकलेटी शेड के अब मैं हमें यह होगी 5-5 टूप आज जरूर रखें और साथ ही साथ जो एक और टूब मैं आपको बता रहे तो आपको बेशेट भी मिख्स करने पड़ती है अगर आपने 4.35 चोलेटी शेट रखिया तो फॉरक नुम्बर का बेशेट ज़रूर रखें ये तुब्स आपको अपने न्यू आलर रण करने में ज़रूरत पड़ती है और ज़रूरत होगी next अगर oxidants की बात करें हम 20 volume, 30 volume और 40 volume इन 3 oxidants को जरूर रखता है आप इसमें से कोई भी oxidants skip नहीं कर सकते तो 3 oxidants रखे 20, 30 and 40 volume और इनके जो oxidants के इलावा हमारे blonder होते हैं एक blonder का pack जरूर रखें complete blonder रखें क्योंकि fashion shades बहुत कम जो है लेते हैं तो यह जो मैंने आपको tubes बताई है ना इन tubes में आपका काम जो है जो की हो सकती है 5.20, 4.20 जो भी आप रखने चाहते हैं 5.20 ठीक है बर्गंडी sheet एक आपकी global के लिए ग्लोबल के लिए मैंने आपको चॉकलेटी शेड बनाइब बताई है जो कि है 5.35 की या 4.35 की अगर आप 4.35 पी रख रही है तो उसके साथ उसका base sheet जरूर रखें तो ये highlights के भी हो गया, बर्गंडी जो की hot trend में है वो भी हो गया, हमारा global के लिए भी हो गया, हमारा white coverage के लिए भी हो गया, ये tubes जरूर रखनी है ये 5 tubes हैं और 12 series में वो इने बताई थी, वो रख सकते हैं, 6 tubes हैं ये और इसके इलावा, मैं अक्सिजेंट्स बताई हैं, तीनों अक्सिजेंट्स आपने रखने हैं और एक blonder रखना है तो इस तना से आप जो है अपने पार्लर में, नए पार्लर में, कम सी कम investment में एक अच्छा product जुया रख सकते हैं और clients को provide कर सकते हैं अगर आपको कोई requirement पढ़ती है ना, इन products के इलावा कोई requirements पढ़ती है तो आप buy कर लिएजे, कोई problem नहीं है लेकिन मुझा नहीं लगता कि इनके इलावा आपको कोई ज़्यादा पढ़ेगी और यह sufficient है लेकिन का लगती है आप buy कर सकते हैं तो friends, I hope so कि आपके मेरे वीडियो पसंद आया होगा तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज़्याद अपडेटिंग वीडियो के लिए आप मेरे चैनल, beauty and hair style तो मेरे सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank you, goodbye